हेलो प्रियान्स आज हम आपके साथ शेयर करेंगे शिमला मिर्च बनाने की सबजी इसे बनाने के लिए हमने एक किलो शिमला मिर्च ली है और एक आलू शिमला मिर्च और आलू को हमने आर्रेडी दोगर कट कर लिया है मसाला बनाने के लिए हमने एक टी स्पूर धनिया पाउडर एक टी स्पूर मिर्च पाउडर हाफ टी स्पूर हल्टी पाउडर और तो टी स्पूर नमक लिया है मसाला पीशने के लिए हमने एक प्यास चार पाल लहसुन की कली एक टमाटर लिया है इसको हम मिक्सी में पीश लेते हैं खिमलमिर्ज बनाने के लिए हमने कूकर लिया है और इसमें दो बड़ी चमज ओयल लिया है अब अच्छे से पकाना है उसके बाद ही मसाले अड़ करने हैं हमारा तेल गरम हो चुका है अब हम इसमें पीसे वे मसाले अड़ कर रहे हैं कर दो हुआ है गाली तर यही यहाएब है दो कर दोरी दोरी अजल दोरी आगो को ओूसे है को जब होग है दो जो हो बिल्ग गिए ऐसते है जो डिले अदो है ज़ो है जदाना आ था कर दिया है कि हमारे मसाले जिन जोते हैं अब हम इसमें इसमें कट इसी मानिश एड़ करते हूं डाइडर को में इसमें इतर पाइड़न आप सब्सक्राइड में आप से अगाड़ा आप से वादा तर देखे एड़ा होगा थेखे अट रच्छे में आप से पनाटने आप से एक आप रहे हैं हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसमें एक शुची लगाने के लिए तक देते हैं हमारी टीटी लग सुकी थी अब में इसको हो गया है कर दो कर दिया है इसे पांस मुं के लिए भी पकाना है प्यूंकि यह प्रोडी है और इसकी लगती है आप देख सकते हैं खिमला मीट का पाली सूप चुका है और तेल अलग हो चुका है अब ये रेडी है आप देख सकते हैं ये कितनी टेस्टी लग रही है आप इसे ट्राइज जरूर कीजिएगा I hope आपको पसंद आएगी अगर आपको हमारी रेसीपी पसंद आएगी कॉमेंट में जरूर बताईएगा और सस्क्राइब कीजिएगा हमारी चाइनल को और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा अगली रेसीपी में फिर मिलते हैं बाई बाई